हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है महादेव और आप देख रहे हैं HELPING MOBILE 99। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो फ्रेंड, आज का इस वीडियो में आपको बता दें सबसे पहले प्रॉब्लम और मॉडल। सो फ्रेंड, मेरे पास आज पोको का एम थ्री मॉडल है। आज दोस्तों कस्टमर बता रहा है कि चलते चलते फ़ोन अचानक डेड हो चुका है। दोस्तों अगर आपके भी पास में पोको का एम थ्री मॉडल है और चलते चलते अचानक फ़ोन बंद हो चुका है या तो डेड हो चुका है, तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप कैसे इसको ठीक कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले सबसे पहले दोस्तों आप लोग से रिक्वेस्ट करते हैं कि मेरे चैनल में आप लोग पहली बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले, ताकि दोस्तों आने वाला वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। सो फ्रेंड, देख सकते हैं यहाँ पर हम चार्जिंग लगा के भी चेक करके दिखा, देखिए हम चार्जिंग लगा चुके हैं और कोई रिस्पॉन्स नहीं दे पा रहा है। दोस्तों हमको लग रहा है फ़ोन डेड हो चुका है। चलिए आप लोग वीडियो में पूरा बने रहें, आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाएंगे। सो फ्रेंड, यहाँ पर हम वीडियो को फास्ट कर दिए और सेट को अभी ओपन कर रहे हैं। दोस्तों अगर हम वीडियो को फास्ट नहीं करेंगे तो आपका समय बहुत ज़्यादा लग जाएगा, इसलिए हम वीडियो को यहाँ पर फास्ट कर दिए। सो फ्रेंड, सबसे पहला काम हम बैटरी चेक करेंगे। दोस्तों कस्टमर बता रहा है कि फ़ोन जब ऑफ हो चुका था तब हम फ़ोन को रख दिए थे, इसलिए दोस्तों सबसे पहला काम है कि हम बैटरी को चेक करेंगे कि बैटरी कितना चार्ज है कि चार्ज नहीं है। दोस्तों फ़ोन रख फ़ोन रख देने से बैटरी पूरा डिस्चार्ज हो जाता है, इसलिए हम पहले बैटरी को चेक करेंगे, उसके बाद हमें पता चलेगा क्या करना है। सो फ्रेंड, देख सकते हैं बैटरी में जीरो बटा जीरो आ रहा है। इसका मतलब दोस्तों फ़ोन का बैटरी जो है पूरा डिस्चार्ज हो चुका है। चलिए हम पलट के भी एक बार देख लेते हैं कि देखिए पूरा डिस्चार्ज हो चुका है। दोस्तों अब इसमें हमको बैटरी को हीट करना पड़ेगा, इसका मतलब बैटरी को बूस्ट करना पड़ेगा। चलिए हम बैटरी को बूस्ट करते हैं पाँच मिनट तक। दोस्तों बूस्ट करने के लिए हम अपने से जो चार्जर होता है उसका केबल काट के दो ब्लेड लगा दिए हैं और उसी से हम बूस्ट करते हैं बैटरी को। दोस्तों पाँच मिनट तक हम इसी तरीके से पकड़ के रखेंगे ताकि बैटरी चार्ज हो जाए। सो फ्रेंड, पाँच मिनट हो चुका है, आप देखते हैं कि बैटरी कितना चार्ज हुआ है। सो फ्रेंड, आप मीटर देख सकते हैं बैटरी चार्ज हो चुका है, तीन सौ साठ आ रहा है। इसका मतलब दोस्तों फ़ोन इतना में चालू हो जाएगा। चलिए चालू करते हैं, चालू करके दिखाते हैं कि फ़ोन चालू हो पाता है कि नहीं हो पाता है।
दोस्तों बहुत बार ऐसा होता है कि फ़ोन डिस्चार्ज हो जाने के कारण से फ़ोन अचानक चलते चलते ऑफ हो जाता है। दोस्तों उसी लिए पहला काम है कि आप बैटरी को बूस्ट करके एक बार चेक करके देख लें। देखिए बूस्ट करने के बाद और चार्जिंग लगाने के बाद फिर भी फ़ोन चालू नहीं हो रहा है। इसका मतलब दोस्तों poco M3 जो मॉडल है इसमें दोस्तों बहुत बार इस तरीके का प्रॉब्लम अक्सर होता ही रहता है। चलिए मदरबोर्ड को हम बाहर करते हैं। मदरबोर्ड बाहर हो चुका है दोस्तों। अब सारा कैमरा को हम खोल के रख लेंगे ताकि दोस्तों कैमरा बहुत जल्दी ख़राब हो जा हो जाता है। हाथ लग जाने के कारण से या तो डस्ट लग जाने के कारण से कैमरा ख़राब हो जाता है, इसलिए कैमरा को खोल के पहले हम सेव करके रख लेंगे। हम कैमरा को खोल के रख लिए हैं। अब दोस्तों अब शॉर्टिंग चेक करेंगे बोर्ड में कि फ़ोन शॉर्ट है कि नहीं है। सो फ्रेंड देख सकते हैं फ़ोन शॉर्ट नहीं है। दोस्तों poco M3 मॉडल एक दो फ़ोन इस तरीके इस तरीके से आते ही रहता है, सेम प्रॉब्लम जिस तरीके से अभी हम करके आप लोग को दिखाएंगे। चलिए मदरबोर्ड को पीसी होल्डर में लगा चुके हैं। अब देखिए कि हम क्या काम कर रहे हैं। चलिए पेस्ट को निकालेंगे, पेस्ट को पहले लगाएंगे साइड साइड में। अब दोस्तों पेस्ट लगाने के बाद से जो स्टील का कवर दिया हुआ है उसको हमको बाहर करना है। अब दोस्तों बाहर करते समय हम हीट रखेंगे साढ़े तीन सौ। दोस्तों बाहर करते करते ही जहाँ वहाँ पर दोस्तों जो रजिस्टर लगा हुआ रहता है उसमें हीट चल जाएगा, आपका फ़ोन चालू हो जाएगा। अलग से दोस्तों खोलने के बाद से आप हीट ना करें। चलिए स्टील को हम बाहर करते हैं आराम आराम से।
चलिए बाहर हो चुका है कवर। अब दोस्तों अलग से आपको हिट नहीं करना है, बस आप ठंडा होने का वेट करें। फिर आपको दोस्तों मीटर से हम चेक करके बताएंगे कि फ़ोन दोस्तों वहाँ पर भी जो रजिस्टर लगा हुआ शॉर्ट रहने के कारण से भी फ़ोन ऑफ हो जाता है। ठंडा होने का वेट करते हैं हम तब तक। दोस्तों फ़ोन ठंडा हो चुक हो चुका है, अब इसको साफ़ कर लेते हैं। और साफ़ करने के बाद से फिर एक बार हम मीटर से चेक करके देखेंगे कि यहाँ पर जो रजिस्टर लगा हुआ है और कंपोनेंट दोस्तों वो शॉर्ट रह जाने शॉर्ट हो जाने के कारण से भी फ़ोन डेड हो जाता है। इसलिए हम पहला काम है कि इसको चेक भी कर लेंगे। दोस्तों आपको कुछ नहीं करना, जो उसको ऊपर का कवर होता है उसको खोल ले और वॉश करके फ़ोन को फिर सेट कर दे। आपका फ़ोन दोस्तों 100% चालू हो जाएगा। अगर आप कवर खोलते हैं स्टील का तो आप हीट से ही खोलें। दोस्तों कटर से अगर काट के आप खोलते हैं तो आपको फिर से रजिस्टर में हिट कर सारा रजिस्टर को प्ले करना पड़ेगा हल्का हल्का। देख सकते हैं सब कुछ सही है, इसमें कोई सा रजिस्टर ख़राब नहीं है। इसको बाहर कर लेते हैं और मदरबोर्ड को सेट करते हैं। सो फ्रेंड यहाँ पर हम वीडियो को फास्ट कर दिए हैं और अभी कैमरा कैमरा को सेट कर रहे हैं। इसी तरीके से दोस्तों जितना कुछ हम इसमें खोलें, कैमरा खोलें या तो आप कुछ भी चीज़ खोलें तो उसको सेट कर लें। अब इसमें हम स्क्रूप लगाएंगे। दोस्तों स्क्रूप भी सेट हो चुका है। चलिए अब चेक करके आपको बताते हैं कि फ़ोन चालू हुआ कि नहीं। सबसे पहले हम चार्जिंग लगा दिए और चार्जिंग देखिए, चार्जिंग लोगों पर आ चुका है। दोस्तों कुछ देर तक वेट करें। देखिए चार्जिंग ले लिया और अभी 3% बता रहा है। चलिए हम चालू करते हैं, चालू करके आपको हम बताते हैं। देखिए 3% है अभी।
देखिए फ़ोन चालू हो चुका है। दोस्तों आप इसी तरीके से करके पोको का एम थ्री मॉडल आप आसानी से रिपेयर कर सकते हो। दोस्तों अगर आपका फ़ोन चलते चलते अचानक डेड हो चुका है तो दोस्तों इस प्रो, इस प्रोसेस से आप रिपेयरिंग कर सकते हो पोको का एम थ्री मॉडल। दोस्तों सो फ्रेंड आज का वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि दोस्तों आने वाला वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। सो फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, वंदे मातरम।